खरीदने के लिए तैयारी जरूर कर रहे होंगे और सिरू ही से कमलेश हमार साथ जुड़ी हुए है कमलेश आप भी ज़रा तस्वीरे दिखा है बाजारों की इस तरह की रौनक नजर आ रही है संडे का दिन है आज तो ऐसे में बाजार भी गुलजार नजर आ रहे होंगे देखिए मेगा राखी का जो महत्व है अपने आप में है एक विश्वास का जो पर्व कहा जा सकता है भाई बेहन के बीच का वो पर्व है और ग्यारा तारिक को जहां राखी है उसको लेकर के अभी से ही लोग बाजारों में खरीदारी कर सकते हुए देखे जा सकते हैं मेरे सयूगी दिखाएंगे जिस वक्त जो हम बाजार में देखे महिला है जो घर से निकली आज विगेंड है विगेंड के बाद भी यहाँ पर जो खरीदारी का दौर है वो यहाँ पर देखा जा सकता है और यह जो सुन्दर रंग बिरंगी राखियां है उसको लेने के लि इस वक्त जहां हम बाजार में हैं और यह देखे जो सुंदर राकियां हैं वो जो लोग हैं वो खरिदते हुए नजर आ रहे हैं कुछ बात भी कर लेते हैं हम यहां पर बचियां भी हैं को सेडीज भी हैं इस इधर बात करें कि आप अपने मतलब बहुत अच्छे से मतलब इच्छा से क्योंकि रक्षा बंदन आ रहा है तो मैं इस बार अच्छे सी राखी से रेक्ट करें और क्या विशेश प्लानिंग कर रहे हैं हम लोग एक साथ घूमने जाएंगे बाहर और बहुत सारी चीज़े करेंगे एक साथ म मैं राखी बांदूंगी जब टाइम होगा और फिर हम लोग बहुत सारी अलग-अलग वो मुझे तौफे देंगे बहुत अच्छा लगेगा फिर मुझे देखिए मिगा यहां पर जो तमाम जो राजिवी नजर आ रही है और कह सकते हैं कि जो यहां का जो माहौल है वो दे देखने को मिल रही है तो कह सकते हैं कि जो राखी का पर्व है इस राखी के पर्व को लेकर के यहां के जो तमाम यह लोग हैं जो महिलाएं हैं जो बच्चे हैं उनमें काफी उत्सा देखा जा रहा है मेगा और खास तोर पर यह देखिए जो राखियों का जो दुकान है इ जो ये तस्वीरे हैं वो अलग-अलग जगहों की नजर आ रही हैं जैपुर हो चाहे वो जोदपुर हो सिरोही हो चाहे कोटा हो हर जगे ये तस्वीरे खूपसूरत ही है क्योंकि देखे एक तो वीकेंड है और अब बहुत ज्यादा समय रक्षाबंदन के लिए रहा नहीं है तो ऐसे में तैयारियों के लिए और खरिदारी के लिए लोग बहार निकले ही होते हैं कोटा से हमारे साथ गुल मौमद भी जुड़ गए हैं कोटा की किस तरह की तस्वीरे हैं गुल क्या कुछ बाजारों में नजर आ रहा है बहने जो है वो बहार निकली हुई हैं उनसे जरा पूछिए किस तरह की वो तैयारी कर रही है कौन कौन सी राखी जो है इस बार ट्रेंड में नजर आ रही है